हेलो गाइस, यहाँ से हम लोग अपने lecture number S M thirty three को कंटिन्यू कर रहे हैं। और lecture number S M thirty three का अगर हम लोग ओवरव्यू लें, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर था, इसमें हम लोगों ने Induction Machine के वर्किंग प्रिंसिपल के ऊपर बात किया था और वहाँ पे हम लोग को ये सीखने को मिल रहा है भाई कि कैसे आपका Induction Machine सेल्फ स्टार्टिंग होता है। और वहीं पे हम लोगों ने कंपेयर किया था कि आपका three phase synchronous machine self start क्यों नहीं हो पाता है। ओके, और Induction Machine में ही हम लोग का एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था कि जो आपका रोटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है, ये कैसे एन एस के स्पीड पे रोटेट करता है, यानी सिंक्रोनस स्पीड पे एक तरीके से रोटेट करता है। उसके बाद फिर हम लोगों ने टॉर्क के बारे में भी थोड़ा सा समझा था कि जब आपका स्टैंड स्टील पे रहेगा मोटर, स्टैंड स्टील मतलब क्या कि आपका जो रोटर का स्पीड है एन आर, ये क्या है, जीरो पे है, रुका हुआ है, ठीक है। तो हम लोग को एक सिंपल सा रिलेशन पता है, स्पीड और टॉर्क के बीच में इन्वर्सली, इन्वर्सली रिलेशन चलता है भाई, राइट। इसका मतलब क्या कि अगर मेरा स्पीड कम है तो टॉर्क मेरा वहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो अगर हम लोग स्टैंड स्टील पे देखें तो एन तो मेरा जीरो होगा, तो अगर एन मेरा एक तरीके से जीरो है तो सीधी सी बात है टॉर्क मेरा क्या होगा, बहुत ही हाई होगा, या फिर कहिए इन्फानाइट होगा। और बिल्कुल ऐसा देखने को भी मिल रहा था हम लोग को, क्योंकि देखिए स्टैंड स्टील मतलब क्या, आपका रोटर रुका हुआ है, रोटर रुका हुआ है, इसका मतलब क्या, ये मान लेते हैं आपका रोटर है और ये मान लेते हैं आपका एन है और इधर इसका ये एस है, ठीक है। स्टेटर का मैंने यहाँ पे इस तरीके से दिखा दिया। तो ये तो भाई मान लेते हैं दो पोल का मशीन है तो ये कितने आरपीएम पे घूमेगा, तीन हज़ार आरपीएम पे, अगर आप फिफ्टी हर्ट्ज एक तरीके से सप्लाई दे रहे हैं तो, ठीक है। तो ये तीन हज़ार आरपीएम पे घूम रहा है, तो सीधी सी बात है भाई इस रोटर के कंडक्टर में मैक्सिमम अभी आपका क्या दिखेगा, यहाँ पे फ्लक्स चेंजिंग दिखेगा, फिर ये फ्लक्स जो कटिंग कर रहा होगा रोटर के कंडक्टर को मैक्सिमम होगा। तो सीधी सी बात है आपका D phi by D T ये अगर अभी मैक्सिमम है तो सीधी सी बात है इसके चलते जो ई एम एफ इंड्यूस्ड होगा ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नीट्यूड का होगा। और ई एम एफ एक तरीके से अगर स्ट्रॉन्ग है तो सीधी सी बात है जो करंट फ्लो होगा ये भी एक तरीके से क्या होगा, काफ़ी लार्ज होगा। अगर आपका करंट लार्ज है सीधी सी बात है इसके चलते जो रोटर के अंदर आपका नॉर्थ पोल साउथ पोल बनेगा, जिसको हम लोग एन टू और एस टू से रिप्रेजेंट कर रहे थे, ये आपका काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नीट्यूड का होगा, ठीक है। तो इसके चलते पुश और पुल का जो ताकत होगा इसमें ये काफ़ी ज़्यादा होगा, ठीक है। और वही जब आपका रोटर जो है धीरे धीरे रोटेट करना स्टार्ट कर देगा, यानी फिर जब हम लोग का एन आर जो है धीरे धीरे इंक्रीज होगा, तो सीधी सी बात है स्पीड को अगर आप धीरे धीरे बढ़ा रहे हो तो सीधी सी बात है आपका टॉर्क भी वहाँ पे घट रहा था, ठीक है। और ऐसा क्यों हो रहा था, प्रैक्टिकल वे में समझा, क्योंकि रोटर भी एक तरीके से घूमना स्टार्ट कर देगा। इसका मतलब क्या, ये जो एन एस के स्पीड पे आपका स्टेटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जो रन कर रहा था ना, उसको एक तरीके से क्या कर रहा है, ये अपोज करने लग रहा है ना, ये खुद ये घूमना स्टार्ट कर दे रहा है। तो सीधी सी बात है रोटर के रिस्पेक्ट में जो आपका एन एस स्पीड होगा ये क्या हो जाएगा, कमने लगेगा, ठीक है। और अगर स्पीड कम गया तो सीधी सी बात है D phi by D T एक तरीके से कमने लगेगा। ये अगर कमने लग गया तो सीधी सी बात है जो ई एम एफ इंड्यूस्ड हो रहा था ये एक तरीके से कमने लगेगा। अगर ये कम गया तो सीधी सी बात है करंट भी आपका कम जाएगा, करंट कम गया तो सीधी सी बात है एन टू और एस टू का जो मैग्नीट्यूड था वो एक तरीके से कम जाएगा, यानी मैग्नेट आपका कमज़ोर होते चला जाएगा। तो सीधी सी बात है पुश और पुल का ताकत भी घटते चला जाएगा, यानी टॉर्क आपका एक तरीके से कमते चला जाएगा। तो इतना कुछ हम लोगों ने भाई सीखा था। अभी देखिए, अभी हम लोग एक दो लेक्चर और Induction Machine पे ही बात करेंगे क्योंकि हम लोग को फ्यूचर में इसको पढ़ना ही है। तो अभी भाई एक चीज़ समझिए, ये जो मैंने कल वाले लेक्चर में आपको ये जो तीन फोटो समझाया था, एक तो ये, एक ये और एक ये, इसमें कुछ नहीं, हम लोगों ने पूरा पूरा फिजिकल कंस्ट्रक्शन दिखाया कि स्टेटर है, स्टेटर के अंदर आपने थ्री फेज वाइंडिंग किया हुआ है, उसमें आपने थ्री फेज बैलेंस सप्लाई दिया तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड सेटअप हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने रोटर दिखाया, रोटर में हम लोग कौन सा लेके चल रहे हैं, स्लिप रिंग, यानी ये एक तरीके से वाउंड वाला रोटर है भाई, ठीक है। इसमें हम लोग स्लॉट कटिंग किया हुआ है, इसके अंदर कंडक्टर प्लेस कर रखा है हम लोगों ने, राइट। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक एजम्पशन माना था एक कि ये जो रोटर का पूरा पूरा सर्किट है ना, इसको हम लोगों ने यहाँ पे प्योर रेजिस्टिव माना हुआ है, ठीक है। प्योर रेजिस्टिव मान के चला है, तभी हम लोगों ने भाई यहाँ पे एक लाइन बोला था कि ये नॉर्थ पोल यानी एन वन जो है अभी एकदम कंडक्टर ए के जस्ट एकदम सामने, ठीक है, और यहाँ पे जो ए डैश है कंडक्टर के सामने जस्ट साउथ पोल है, ठीक है। तो सीधी सी बात है इसके अंदर क्या होगा, मैक्सिमम ई एम एफ इंड्यूस्ड होगा, इसमें क्रॉस दिखा दिया, इसमें डॉट दिखा दिया। तो क्योंकि हम लोगों ने प्योर रेजिस्टिव मान के चला है तो जैसे ही इसके अंदर मैक्सिमम ई एम एफ आएगा तो उसी इंस्टेंट में क्या हो जाएगा, आपका मैक्सिमम करंट भी फ्लो हो जाएगा एक तरीके से, राइट। जैसे आप सिंक्रोनस मशीन में आर्मेचर रिएक्शन जो मैंने आपको बताया था उसको आप थोड़ा सा रिवाइज कीजिए, वहाँ पे भी हम लोगों ने केस लिया था ना, unity power factor, lagging power factor, ठीक है, zero lagging power factor, zero leading power factor, समझ रहे बात को। तो यहाँ पे क्योंकि रेजिस्टिव मान के चला था, जैसे जब इसमें मैक्सिमम ई एम एफ इंड्यूस्ड होगा उसी इंस्टेंट में आपका क्या होगा, मैक्सिमम करंट फ्लो हो जाएगा, यानी ई एम एफ और करंट फेज में रहते हैं भाई, ठीक है। लेकिन समझिए प्रैक्टिकल केस में जो रोटर का सर्किट होता है ना, ये प्योर रेजिस्टिव नहीं होता है। प्रैक्टिकल केस में ये आपका इंडक्टिव नेचर का बनेगा, ठीक है। यानी इसके अंदर सीधे सीधे कहिए आर भी होगा और एक तरीके से एल भी आ जाएगा, एक्सएल भी आ जाएगा भाई, ठीक है। तो प्रैक्टिकल केस को भी हम लोग को अभी स्टडी करना है, इस चीज़ को आप हमेशा माइंड में रखिएगा। और ये जो आपने फेजर डायग्राम दिखाया ना, जिसमें आपका डेल का वैल्यू यहाँ पे 90 डिग्री आ रहा था, ये प्योर रेजिस्टिव मान के चला तब आ रहा है, ठीक है। लेकिन जब आप प्रैक्टिकल केस लेकर के चलिएगा तो प्रैक्टिकल केस में देखिए यहाँ पे स्टार्ट हुआ है प्रैक्टिकल केस में, ठीक है। एक्चुअली पॉलीफेज रोटर वाइंडिंग जो होता है इसके अंदर कुछ ना कुछ लीकेज रिएक्टेंस आएगा, मतलब वही है भाई इंडक्टेंस आएगा कुछ ना कुछ, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे प्रैक्टिकल एजम्पशन लेकर के चलिएगा तो आपका जो यहाँ पे फेजर डायग्राम बनेगा, ये स्टेटर का फ्लक्स हो गया, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके का, यानी थीटा यहाँ पे जो डेल का वैल्यू आएगा 90 प्लस थीटा टू हो जाएगा, ठीक है। कभी भी 90 नहीं रहता, तो इसके ऊपर हम लोग अभी बात करेंगे, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे भाई, ठीक है। अभी कल वाले लेक्चर में जो सबसे ज़्यादा हम लोगों ने एक रिलेशन यूज़ किया था, ये था आपका रोटर फ्रिक्वेंसी के लिए के लिए, ठीक है। रोटर फ्रिक्वेंसी क्या होता है? स्लिप इनटू सप्लाई फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो सबसे पहले अभी हम लोग ये देखते हैं कि ये पर्टिकुलर फार्मूला आता कहाँ से है, ठीक है। तो इसको समझने के लिए दो तरीके का मेथड यहाँ पे बताऊंगा। एक तो मैनुअली, मैनुअली कहने का मतलब मशीन के अंदर एकदम घुस करके देखेंगे कि होता क्या एक्चुअली में, उसके बाद फिर हम लोग इसको मैथमेटिकली प्रूव कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आप मैनुअली समझ गए तो मैथमेटिकली प्रूव करना कोई बड़ी बात नहीं है। तो अभी हम लोग का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है लेक्चर, और रोटर फ्रिक्वेंसी को समझने के लिए भाई आपको सबसे पहले समझ में आना चाहिए या फिर पता होना चाहिए इलेक्ट्रिकल डिग्री क्या होता है और मैकेनिकल डिग्री क्या होता है मशीन में। तो जब हम लोग वाइंडिंग पढ़ रहे थे तो वहाँ पे मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया था। और ये जो रिलेशन होता है electrical degree equal to P by two into theta mechanical, ठीक है। तो अभी सबसे पहले इसको थोड़ा रिवाइज करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ईजी है एक तरीके से। देखिए सबसे पहले हम लोग भाई मान लेते हैं मेरे पास एक दो पोल का मशीन है, ठीक है। अब क्योंकि हम लोग यहाँ पे रोटेटिंग मशीन को लेकर के चल रहे हैं तो कोई भी मशीन ले सकते हैं भाई, ठीक है। रोटेटिंग मशीन पे काम चल रहा है, मतलब मोटर जनरेटर के ऊपर काम कर रहा है। तो अभी मान लेते हैं भाई कि मेरे पास ये एक नॉर्थ पोल है और एक साउथ पोल है, और इसको हम लोग थोड़ा सा थ्री डी वे में दिखा देते हैं। और ये मत सोचिएगा डीसी मशीन है या फिर कुछ भी, कोई भी मशीन ले ली, रोटेटिंग मशीन, यानी अभी हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्या थीटा इलेक्ट्रिकल और थीटा मैकेनिकल एक तरीके से रिवाइज करना चाहते हैं, ओके। तो ये हो गया आपका इस तरीके से कंडक्टर मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। यानी सिंगल कॉइल दिखा रहा हूँ, सिंगल कॉइल मतलब क्या है, इसके अंदर दो कंडक्टर दिखाना पड़ेगा। ये मान लेते हैं आपका ए है तो इधर वाला हो जाएगा आपका ए डैश, राइट। अब क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने दो पोल लिया हुआ है भाई, और इसको अगर मैं थोड़ा सा और इस तरीके से दिखा दूं, ये मान लेते इधर नॉर्थ है, ये थ्री डी डायग्राम हुआ। अब इसका थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे ब्लॉक डायग्राम दिखा रहे हैं। ये मान लेते हैं हम लोग का साउथ, ओके। और नॉर्थ के सामने अभी यहाँ पे एक कंडक्टर रखा हुआ है, इसको मैं नाम देता हूँ ए, और इधर एक कंडक्टर रखा हुआ है ए डैश, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपका रखा हुआ है, इसको हम लोग ऐसे दिखा देते हैं, राइट। और इसको और बेटर तरीके से दिखाने के लिए इसको मैं ऐसे रोटर की तरह दिखा देता हूँ, ठीक है। यानी ये जो आपका कंडक्टर डला हुआ ए और ए डैश, ये क्या है, रोटर है। रोटर के अंदर स्लॉट मतलब होल किया हुआ है, उस होल के अंदर हम लोगों ने ये कंडक्टर डाल रखा है इस तरीके से, ओके। अब समझिए, क्योंकि आपको पता है भाई, एक चीज़ मैंने आपको बहुत ही डेप्थ में समझाया था, एक होता है आपका फ्लक्स, ठीक है, और एक होता है आपका ईएमएफ। तो हमेशा मैंने आपको बताया था, अगर फ्लक्स को हम लोग रेफरेंस लेकर के चल रहे हैं, ठीक है, तो जो आपका ईएमएफ होगा ये 90 डिग्री क्या होता है, लैग करता है, ठीक है, यानी 90 डिग्री के बाद आपका उसके अंदर ईएमएफ एक तरीके से इंड्यूस्ड होगा, समझ रहे हो। ये मैंने आपको बताया था ऐसा क्यों होता है। इसको थोड़ा सा अगर हम लोग रिवाइज करें तो जैसे भाई मान लेते हैं ये मेरा हाथ जो है ना, ये जो हाथ है इसको आप मान के चलिए ये एक तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, ठीक है। ये पांचों फिंगर जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरीके से जा रहा है। इस तरीके से जाने का मतलब क्या है, इधर मेरा पूरा पूरा नॉर्थ होगा और इधर क्या होगा, मेरा साउथ होगा, तभी ना ऐसे जाएगा। ये आपका इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, ऐसे समझिए आप, राइट, ऐसे रखा हुआ। अभी जो हम लोग का कॉइल है ना, ये कॉइल भाई कुछ इस तरीके से रखा हुआ है, देखिए इसको हम लोग कैसे दिखाएं, देखिए यहाँ पे नॉर्थ साउथ और कॉइल भाई अभी एज्यूम करके चलिए ऐसे खड़ा है, ठीक है, इस तरीके से खड़ा है। कॉइल में अगर दिखाऊं ऐसे ही रख, ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, मतलब कॉइल तो दो होगा ना, एक ऐसे समझिए, एक नीचे है कॉइल और एक ऐसे है, ठीक है। और ये आपका एक दो तीन चार, चार मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है, अंदर की तरफ जा रहा है, ठीक है, इस तरीके से रखा हुआ है, मतलब कॉइल ऐसे है, वर्टिकली है भाई, ठीक है। इसके अंदर से क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है इस तरीके से घुस करके जा रहा है आपका, ठीक है। तो एक तो ये पोजीशन हुआ, ठीक है। सेकंड पोजीशन में क्या दिखा रहा हूँ, नॉर्थ पोल साउथ पोल वैसे का वैसे ही रहने दे रहा हूँ मैं, ठीक है। मतलब एक ये वाला पोजीशन है भाई, ठीक है। ये कॉइल जो है, पहले ऐसे कॉइल था ना, अब ये कॉइल जो है मैंने ऐसे रोटेट कर दिया, तो रोटेट करेंगे तो सीधी सी बात है कैसे होगा, इस तरीके से आएगा ना, राइट। तो अब देखिए इस वाले केस में आपका पूरा का पूरा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ना, ये चारों का चारों मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है, कॉइल के अंदर से घुस करके चला जा रहा है। देख रहे हैं, कॉइल के अंदर से घुस करके चला जा रहा है, यानी कॉइल के अंदर कुछ भी लिंक नहीं कर रहा है, फिर कहीं कट नहीं कर रहा है। ये कॉइल का कंडक्टर, भाई इस कंडक्टर के ऊपर फोकस कीजिए, ये ऊपर वाला कंडक्टर और ये नीचे वाला कंडक्टर। तो अभी तो कंडक्टर के साथ एकदम अंदर अंदर घुस जा रहा है ना, कंडक्टर से तो उसको मतलब टच भी नहीं कर रहा है एक तरीके से, अंदर से ही एक तरीके से पार कर, पास हो जा रहा है, ठीक है। तो सीधी सी बात है, इस केस में यानी जब ये वर्टिकल था कॉइल मेरा, तो इसके अंदर जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा ये एकदम जीरो होगा अभी, क्योंकि कोई फ्लक्स कट ही नहीं कर रहा है हमारा कंडक्टर। देख रहे हैं ये कंडक्टर तो ऊपर रखा हुआ ना, ऐसे ऊपर, ये बीच से आपका फ्लक्स घुस के चला जा रहा है ऐसे, राइट। लेकिन आप खुद इमेजिन कीजिए जब ये कंडक्टर ऐसे घूमेगा, जैसे अभी तो ऐसे है, ठीक है, जब ये कंडक्टर ऐसे घूमेगा भाई ये ऐसे रखा हुआ ना, अब ये ऐसे घूमेगा अगर तो सीधी सी बात है, अगर मैं इसको घुमाऊँ तो सीधी ऐसे ये घूमेगा ना तो इसको कट करेगा, देख रहे हैं इसको काटने लगेगा ये, ठीक है। यानी इस कॉइल को मान लेते इस डायरेक्शन में घुमा रहा हूँ, तो इस डायरेक्शन घुमाएंगे तो ऐसे ही जब ये आएगा तो सीधी सी बात है जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन था इसके अंदर तो क्या होगा, वो कट करने लगेगा, राइट। तो अब समझिए इस केस में, केस वन में जब पूरा का पूरा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस कॉइल के अंदर से पास होकर के जा रहा था, ठीक है, अंदर से जब पास होकर के जा रहा था ईएमएफ मेरा जीरो था, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि कॉइल के अंदर से जो आपका फ्लक्स था ये मैक्सिमम था, मतलब पूरा का पूरा अंदर घुस करके जा रहा था ना, समझ रहे बात को, मतलब फ्लक्स मैक्सिमम था कॉइल के अंदर से, लेकिन ईएमएफ उस केस में क्या था, जीरो था। अब इस केस में देखिए, इस केस में क्या है कि ये जो कॉइल था मेरा, ये कॉइल अब ऐसे घूम गया, घूम गया मतलब कि आप कॉइल ऐसे रखा हुआ है, तो देखिए तो ये आपका ए है और ये आपका ए डैश है, तो इसके ऊपर ऊपर से पूरा पूरा आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा बताइए भाई। जैसे ये आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइन है इस तरीके से, ठीक है। अब मान लेते हैं ये कॉइल है, ठीक है, पहले कॉइल ऐसे था, अभी ऐसे घूम गया तो सीधी सी बात है पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होगा, इसी के ऊपर से निकल जा रहा है ना। इस डायग्राम में भाई आप ज़्यादा अच्छे से देख सकते हैं, इसके ऊपर से मतलब ए और ए डैश के ऊपर ऊपर से पार हो जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो आपका फ्लक्स लिंकेज है ये एक तरीके से जीरो हो गया, लेकिन सीधी सी बात है अभी क्या होगा, यहाँ पे ईएमएफ एक तरीके से मैक्सिमम इंड्यूस्ड होगा, राइट। तो आप देख रहे हैं अगर हम लोग इसका फेजर डायग्राम दिखाएं यानी फ्लक्स का और ईएमएफ का, तो इनके बीच में ये मान लेते हैं अगर मैं फ्लक्स का दिखा दे रहा हूँ तो सीधी सी बात है जो ईएमएफ होगा, ईएमएफ को आपको 90 डिग्री से दिखाना पड़ेगा। 90 डिग्री से दिखाने का मतलब क्या है कि जब मेरा यहाँ पे फ्लक्स जीरो हो रहा है, देखिए यहाँ पे जब मेरा भाई फ्लक्स जीरो था यहाँ पे, तो उस केस में क्या है, ईएमएफ एक तरीके से मैक्सिमम है, ये ईएमएफ का है, ठीक है। इसको हम लोग कुछ इस तरीके से दिखा सकते हैं। और वही जब ये जीरो था तो ये आपका क्या है, मैक्सिमम है, ओके। तो इसलिए हम बोलते हैं कि जो फ्लक्स होता है और जो ईएमएफ होता है इनमें हमेशा क्या होता है, 90 डिग्री का फेज शिफ्ट चलता है, राइट। तो देखिए फटाफट हम लोग यहाँ पे सबसे पहले मैकेनिकल डिग्री की बात करते हैं। मैकेनिकल डिग्री कुछ नहीं होता भाई, ये रोटर है, इस रोटर को अगर मैं एक चक्कर लगा दूं, एक चक्कर लगाने का मतलब है एक रिवॉल्यूशन, ठीक है, और एक रिवॉल्यूशन कहने का मतलब 360 डिग्री, समझ रहे हैं बात को। इसका मतलब क्या, ये मान लेते पोजीशन ए है, ठीक है, तो पोजीशन ए से आपने पकड़ करके रोटर को क्या किया, एक चक्कर घुमाया। एक चक्कर घुमाने का मतलब क्या है भाई, मैकेनिकल डिग्री कितना कवर करेगा, एक चक्कर अगर ये रोटर घूम रहा है तो मैकेनिकल डिग्री या फिर इसी को फिजिकल डिग्री भी बोलते हैं, फिजिकल एंगल कितना बनेगा बताइए, 360, ठीक है। तो ये तो आपका मैकेनिकल डिग्री है ना भाई, एक चक्कर आपने लगाया। लेकिन हम लोग देखना चाहते हैं कि इसको जब एक चक्कर हम लोगों ने घुमाया तो उसके चलते हमारा इलेक्ट्रिकल में या फिर कहिए सीधे सीधे वोल्टेज का कितना साइकिल बना, ठीक है। वोल्टेज कहने का मतलब भाई इसको जब आप एक चक्कर घुमाइएगा देखिए नॉर्थ है, यहाँ पे आपका साउथ है, राइट। अभी आपका ये ए है, ये आपका ए डैश। अगर इसको एक चक्कर लगाएँगे तो एक चक्कर लगाने का मतलब क्या है कि अभी देखिए अभी क्या है, ये कंडक्टर आपका नॉर्थ के सामने है, तो सीधी सी बात है अगर हम लोग यहाँ पे वोल्टेज यानी इलेक्ट्रिकल सिग्नल का दिखाएँ ग्राफ तो ये मैक्सिमम होगा यहाँ पे, राइट। या फिर इसको हम लोग ऐसे दिखा सकते हैं, ये मान लेते हैं ए है, यहाँ पे आपका ए डैश, ठीक है। यहाँ पे पोजीशन मान लेते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन घुमा रहे हैं या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को कुछ भी घुमाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। मान लीजिए इसको मैं इस डायरेक्शन में घुमा रहा हूँ, ठीक है, 90 डिग्री के शिफ्ट में, यानी आफ्टर 90 डिग्री, आफ्टर 90 डिग्री क्या हो जाएगा, ये आपका ए यहाँ पे आ जाएगा, ए डैश यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगेन फिर 90 डिग्री और इसको घुमाएंगे, यानी थर्ड केस में फिर से हम लोग 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज शिफ्ट कर रहे हैं, तो नॉर्थ साउथ ऐसे कैसे ही रहेगा, इधर यहाँ पे आ जाएगा आपका ए डैश और यहाँ पहुँच जाएगा आपका ए, ठीक है। और अगेन फिर से हम लोग 90 डिग्री इसको जब घुमाएंगे नॉर्थ साउथ, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका ए डैश और यहाँ पे पहुँच जाएगा आपका ए। और फिर से हम लोग नॉर्थ साउथ और फिर से 90 डिग्री घुमाएंगे तो सीधी सी बात है ये आपका ए डैश यहाँ पहुँच जाएगा और ये ए यहाँ पे पहुँच जाएगा, यानी एक चक्कर लगा ना। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे था ना ये पहले पोजीशन ए, और फिर से कहाँ पे आ गया ए, इसका मतलब क्या एक चक्कर हम लोगों ने लगा दिया, ठीक है। तो इस केस में आप समझिए, अब अगर हम यहाँ पे साइकिल दिखाएं वोल्टेज का, भाई यहाँ पे अगर साइकिल दिखाएं तो सबसे पहले यहाँ पे था, यानी इसको जब हम लोग घूमना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, ये होगा, ठीक है। यानी इस पोजीशन पे आते ही कंडक्टर क्या होगा, यहाँ पे जब पहुँचा भाई तो सीधी सी बात है यहाँ पे आपका जीरो हो जाएगा, राइट। उसके बाद फिर से क्या है, यहाँ से फिर यहाँ पे ले जा रहे हैं, यानी जब यहाँ पे पहुँचा तो सीधी सी बात है क्योंकि ये साउथ में आ गया ना, तो फिर से ये मैक्सिमम पे आके यहाँ पे रुक जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से देखिए ये कहाँ पहुँचा, अब ये यहाँ पहुँच गया, ठीक है, इस केस में। तो इसका मतलब क्या, इस केस में आपका जीरो बनता है, यानी फिर से ये यहाँ पे पहुँचेगा, ठीक है। और फिर से ये कंडक्टर कहाँ पहुँचा, ये घूम करके यहाँ पहुँच गया, यानी ये कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। तो आप खुद देख लीजिए, यहाँ से लेके आता है नाइन्टी, यहाँ से लेके आता है नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन्टी एक सौ अस्सी, और ये पूरा का पूरा क्या है एक तरीके से एक सौ अस्सी यानी तीन सौ साठ, यानी आप कहेंगे कि ये पूरा पूरा एक कंप्लीट साइकिल बना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो वोल्टेज का साइकिल बना है, ठीक है, ये कितना बन गया आपका, ये भी आपका 360 डिग्री बना है। इसका मतलब क्या, जब आप दो पोल लेकर के चलते हैं तो दो पोल मशीन में जितना आपका थीटा मैकेनिकल होता है यानी फिजिकल, यानी अगर आपने इसको 360 डिग्री घुमाया है तो सीधी सी बात है वोल्टेज में भी कितना साइकिल बनेगा, फिर इलेक्ट्रिकल में भी कितना साइकिल बनेगा, 360 डिग्री बनेगा, राइट। और वही अगर हम लोग चार पोल की बात करें, थोड़ा सा मैं चार पोल में भी रिवाइज करवा देता हूँ।
पी इक्वल टू अगर हम लोग चार पोल लेकर के देखें भाई, ये नॉर्थ साउथ, इसको साउथ इसको नॉर्थ अल्टरनेट होते हैं, ठीक है। ये आपका साउथ, ये मान लेते हैं आपका स्टेटर है, राइट। इस तरीके से आपका ये चार पोल बना हुआ है इसके अंदर। अब यहाँ पे भाई अगेन उस कॉइल को आप रखिए, ये आपका मान लेते हैं ए है और दूसरा मान लेते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे फिर से भाई ये क्या बोलते हैं फुल पिच कॉइल होगा ना, तो फुल पिच कॉइल के लिए आपको ये कॉइल यहाँ पे नहीं दिखाना होगा, यहाँ पे दिखाना होगा एक तरीके से। या फिर इस कंडक्टर को छोड़ दिए भाई, ए पे ही फोकस करते हैं, ए पे फोकस करेंगे ज़्यादा ईजी होगा हम लोग के लिए, ठीक है। वाइंडिंग ये सब अगर आपने पढ़ा होगा तो मैं समझ रहा हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे। तो अब खुद सोचिए भाई कि अगर इस सिंगल कंडक्टर को अगर मैं एक चक्कर घुमाऊंगा, एक चक्कर घुमाने का मतलब क्या है कि आपका जो यहाँ पे थीटा मैकेनिकल बनेगा अगेन कितना बनेगा, 360 डिग्री ही बनेगा, क्योंकि भाई इसको एक चक्कर लगाने मतलब फिजिकल कितना एंगल क्रिएट हुआ, पूरा पूरा एक रिवोल्यूशन, एक रिवोल्यूशन का मतलब 360 डिग्री। लेकिन भाई यहाँ पे अगर हम लोग देखें वोल्टेज का कितना साइकिल बनेगा, जिसको हम लोग इलेक्ट्रिकल डिग्री बोलते हैं अलग वर्ड में, ठीक है। तो वोल्टेज का अगर हम लोग साइकिल देखें तो आपको पता है नॉर्थ से साउथ के बीच में जब जाता है ये, क्योंकि अभी जस्ट हम लोग देखा ना दो पोल के लिए, दो पोल में आप देख रहे थे नॉर्थ से साउथ के बीच में जब ये पहुंच रहा था, नॉर्थ से जब ये साउथ पहुंच जा रहा था, भाई मेरे ये कंडक्टर है, नॉर्थ से जब ये साउथ पहुंच जा रहा था यहाँ पे कितना बन रहा था, यहाँ पे जब है तो ये मैक्सिमम बनेगा, राइट। फिर ये बीच में कहीं पे इसका क्या होगा, जीरो असर होगा तो ये जीरो हो जाएगा, और फिर ये जीरो से यहाँ पे जाएगा तो फिर से ये नेगेटिव बनेगा, यानी 180 एक तरीके से बन रहा है, राइट। उसका फिर से इस साउथ से फिर यहाँ पे जाएगा, क्योंकि हम लोग उसको घुमा रहे हैं ना इस डायरेक्शन, क्लॉकवाइज घुमाइए फिर एंटी क्लॉकवाइज घुमाइए, समझ रहे। तो ये साउथ से फिर से नॉर्थ में जाने के लिए फिर से क्या करेगा, अभी साउथ पे है तो साउथ पे ये मैक्सिमम पहुंचा हुआ, ठीक है। फिर ये यहाँ पे पहुंचेगा तो ये ऐसे हो जाएगा, फिर नॉर्थ पे पहुंचेगा तो फिर से ऐसे पहुंचेगा, ठीक है। यानी आप देखिए तो यहाँ से यहाँ तक आने में, यानी आधा घूमने में कितना बना लिया ये 360, यानी ये कंप्लीट साइकिल। और फिर से इसको नॉर्थ से फिर से यहाँ तक जाना तो फिर से क्या करेगा, आगे अगर हम लोग देखें तो फिर से ये हाफ साइकिल, मतलब ये कंप्लीट साइकिल बना लेगा इस तरीके से, ठीक है। यानी यहाँ पे आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा कि दो इलेक्ट्रिकल साइकिल बन रहा है, ठीक है। यानी 360 यहाँ और 360 यहाँ से यहाँ, ठीक है। यानी टोटल इलेक्ट्रिकल वोल्टेज का कितना बना साइकिल, तो 360 प्लस 360 की तो कितना होगा, 720 बना, ठीक है। तो चार पोल में आपका क्या होता है मैकेनिकल, जैसे यहाँ पे भाई थीटा मैकेनिकल कितना था 360, लेकिन यहाँ पे थीटा इलेक्ट्रिकल कितना बना चार पोल के लिए, ये आपका 720 बना, ठीक है। यानी डबल हो जाता। उस तरीके छः पोल में आप कीजिएगा तो छः पोल में अगेन थीटा मैकेनिकल आपका 360 होगा, क्योंकि अगेन आप एक ही चक्कर घुमा रहे हैं ना इस कंडक्टर को, तो 360 मतलब हर एक किसी भी पी पोल के मशीन के लिए आपका थीटा मैकेनिकल हमेशा 360 होगा। लेकिन वही इलेक्ट्रिकल डिग्री की बात करें तो इलेक्ट्रिकल डिग्री आपका एक तरीके से चेंज होते रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अगर हम लोग रिलेशन देखें, जो आपका थीटा इलेक्ट्रिकल होता है, ये होता है आपका P by two into theta mechanical, और आपको पता है एनी केस में थीटा मैकेनिकल कितना होगा, 360, ठीक है। अब पी के लिए अभी जैसे हम लोग प्रूव करते हैं, अभी हम लोग मैनुअली समझा चार पोल में जो थीटा इलेक्ट्रिकल होता है कितना 720, तो हम लोग फॉर्मूला के हिसाब से देखते हैं थीटा इलेक्ट्रिकल हम लोग को निकालना है, पोल कितना है मेरा चार डिवाइडेड बाय दो, फॉर्मूला के हिसाब से दो पुट कर दिया, मैकेनिकल डिग्री तो हमेशा 360 होता ही है, तो आप इसको काट दीजिए दो हो जाएगा, 360 गुना दो करेंगे तो 720 हो जाएगा, समझ रहे बात को। बिल्कुल हम लोगों ने इसको मैनुअली प्रूफ कर भी लिया एक तरीके से। उसी तरीके से अगर हम लोग यहाँ पे थीटा इलेक्ट्रिकल छः पोल के लिए देखें तो पी के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, छः डिवाइडेड बाय दो है फॉर्मूले के हिसाब से, और यहाँ पे 360, तो ये हो जाएगा तीन, और इसको जब आप मल्टीप्लाई कीजिएगा कितना आ जाएगा आपका, ये ये हो जाएगा 1440 हो जाएगा भाई, ठीक है। सॉरी यहाँ पे 1080 होगा भाई, ठीक है। और वही जब आप आठ पोल के लिए देखिएगा तो आठ पोल के लिए आपका यहाँ पे 1440 हो जाएगा। मतलब ये फॉर्मूला आपका एक तरीके से डिराइव होता है, राइट। और ये सब रिवाइज करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि अभी हम लोग उसको यूज़ करेंगे। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए इतना बेसिक जानने के बाद अब हम लोग यहाँ से अपने Induction Machine पे आ रहे हैं, ठीक है। और Induction Machine कौन सा, थ्री फेज चल रहा है पूरा का पूरा, सिंगल फेज जो है आपका लास्ट में पढ़ा जाएगा। देखिए अभी फिर से आप इमेजिन कीजिए, ये मेरे पास स्टेटर है और इसमें हम लोगों ने थ्री फेज वाइंडिंग कर रखा है, ठीक है। और थ्री थ्री फेज सप्लाई दे रखा है, तो हम लोग का सीधी सी बात है एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड सेटअप होगा, तो मैं सीधे सीधे यहाँ पे एक नॉर्थ दिखा देता हूँ और इधर मैं साउथ दिखा देता हूँ, और इसका ये एक्सिस हो गया, ठीक है। हम लोग उतना वाइंडिंग ये सब नहीं दिखाएंगे क्योंकि हम लोग पास टाइम है नहीं उतना, राइट। तो ये मैंने दिखा दिया कि इस एक्सिस पे नहीं, ऐसे हम लोग दिखा देते हैं। ये मेरा क्या है, एक तरीके से फाइव वन है, स्टेटर का फाइव वन है, वो कितने के स्पीड पे घूम रहा होगा, क्योंकि ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, तो सीधी सी बात है ये एन एस के स्पीड पे घूम रहा है भाई, ठीक है। और अभी हम लोग समझने के लिए अभी मान के चलते हैं जो मशीन है मेरा कितने पोल का है, दो पोल का मशीन है, ठीक है। चार पोल के लिए भी देखेंगे, छः पोल के लिए भी देखेंगे, दस पोल के लिए भी देखेंगे, आठ पोल, जितने मर्जी पोल पे देखना भाई आप देख लीजिए, ठीक है। अभी हम लोग मैनुअली एक तरीके से फॉलो कर रहे हैं। अब देखिए इसके अंदर आपका रोटर रखा हुआ है। अब रोटर में भी हम लोग वाउंड रोटर ही लेकर के चलेंगे, ठीक है। स्क्वायरल केज पे भी बात करेंगे लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में। तो अभी इसको फिर से हम लोग थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं। ये मैंने यहाँ पे इस तरीके से रोटर दिखा दिया है। ये आपका भाई नॉर्थ पोल साउथ पोल और ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जो भी डायरेक्शन लेना घूम रहा है, ठीक है। मान लेते हैं मैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ले लेता हूँ कि ये घूम रहा है इसके स्पीड पे। अब देखिए इस रोटर के अंदर कंडक्टर डला हुआ है, ठीक है। नेमिंग कर ले ए, ये इसका ए डैश, और ये हो जाएगा आपका बी, ये हो गया आपका बी डैश, ये हो गया आपका सी, ये हो गया आपका सी डैश। अब मान लेते हैं भाई हम लोग इमेजिन कर रहे हैं कि ये रोटर भी जो है एन आर के स्पीड पे रोटेट कर रहा है, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए, अभी हम लोग थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे। अगर हम लोग एन एस की बात करें तो एन एस इक्वल टू क्या होता है, 120 गुना एफ डिवाइडेड बाई पी। और ये फॉर्मूला कहाँ से आता है इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, क्योंकि electrical degree mechanical degree already हम लोगों ने रिवाइज कर लिया, ठीक है। तो लास्ट में मैं बता दूंगा। तो अभी देखिए तो 120 इंडिया के कारण अभी 50 हर्ट्स फ्रिक्वेंसी हो जाएगा, और पोल हम लोगों ने मान के चला कि मेरे को दो पोल बनाना, तो सीधी सी बात है एन एस मेरा कितना आ जाएगा यहाँ से 3000 आर पी एम आ जाएगा, ठीक है। और एन आर मान लेते हैं हम लोग का जो रोटर का स्पीड है भाई, ये कुछ मान लेते हैं, मैं ले लेता हूँ सत्ताईस सौ साठ ले लेता हूँ मैं, ठीक है। अब बोलिए सत्ताईस सौ साठ ही क्यों लिया आपने, तो अभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि हम लोग को ईजी कैलकुलेशन हो इसके लिए, ठीक है। यानी आप इमेजिन कीजिए अभी आपका ये रोटर जो है सत्ताईस सौ साठ के स्पीड से घूम रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि मेरे को देखना है कि इस रोटर के अंदर जो फ्रिक्वेंसी होगा उसका क्या वैल्यू होगा, दो हर्ट्स होगा, तीन हर्ट्स होगा, ढाई हर्ट्स होगा, ये हम लोग फाइंड आउट करना चाहते हैं, ठीक है। तो समझिए ये रोटर इटसेल्फ आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा है। कल ही मैंने आपको बताया था जिस डायरेक्शन में आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है उसी डायरेक्शन में इस पर टॉर्क लगता है, यानी रोटर भी आपका उसी डायरेक्शन में गोल गोल घूमने लगेगा, ताकि ये जो आपका स्टेटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड घूम रहा है एनएस के स्पीड से, उसके चेंज को ये क्या कर सके, कम कर सके। उसी के चेंज को कम करने के लिए इसने क्या किया है, घूमना एक तरीके से स्टार्ट किया है, ओके। तो अभी अगर हम लोग यहाँ पे रिलेटिव स्पीड देखने की कोशिश करें, रिलेटिव स्पीड कहने का मतलब क्या कि रोटर और ये जो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है किसका, स्टेटर का, इनके बीच में, ठीक है। देखिए इस रोटर के अंदर भाई एक और मैग्नेट बनता है ना, हम लोग बोलते हैं रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड, लेकिन किसका, रोटर का। तो अभी इस वाले कॉन्सेप्ट में इससे हम लोगों को कोई लेना देना नहीं, ठीक है। हम लोग यहाँ पे सिर्फ दो चीज़ पे फोकस करेंगे, एक तो स्टेटर का जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है वो जो कि अभी आपका एनएस के स्पीड पे घूम रहा है और अभी इस केस में 3000 आरपीएम पे एक तरीके से दौड़ रहा है, ठीक है। और दूसरा हम लोग यहाँ पे फोकस करना सीधे सीधे एनआर के ऊपर। एनआर कहने का मतलब ये जो सत्ताईस सौ साठ आरपीएम पे आपका रोटर जो घूम रहा है फिजिकली, ठीक है, उसके ऊपर फोकस करना है। इस वाले कॉन्सेप्ट से हम लोग को कोई अभी लेना देना नहीं है, ठीक है। तो अब समझिए, अभी भाई सबसे पहले आप खुद इमेजिन कीजिए कि आप रोटर पे एक तरीके से बैठे हुए हैं, ठीक है, और रोटर पे अगर आप बैठे हुए हैं तो सीधी सी बात है आपका भी जो स्पीड होगा वो कितने के स्पीड पे होगा, सत्ताईस सौ साठ आरपीएम पे होगा, राइट। लेकिन ये जो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड घूम रहा है स्टेटर का, ये तीन हज़ार आरपीएम पे है, समझ रहे बात को। तो रोटर और ये जो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड स्टेटर का, इनके बीच में रिलेटिव स्पीड का डिफरेंस कितना हो जाएगा बताइए। यानी अगर आप रोटर पे बैठे हुए हैं तो आपको ये जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है ये कितना आपसे तेज लगेगा देखने में। तो सीधी सी बात है, आपको क्या करना पड़ेगा, 3000 जो आरपीएम है इसमें से आपको 2760 माइनस करना पड़ेगा, समझ। यानी एनएस में से अगर मैं एनआर घटा दूँ तो ये मेरे को क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा मेरे को रिलेटिव स्पीड, किसके किसके बीच में, रोटर और स्टेटर के रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बीच में। तो इसको जब आप माइनस कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपका, इधर हो गया आपका 40 और 40 यानी 28 यानी 240, ठीक है, यानी 240 आरपीएम जो है क्या है, इनके बीच में रिलेटिव स्पीड का डिफरेंस है। यानी अभी इस रोटर के कंडक्टर में जो आपका फ्लक्स चेंजिंग हो रहा होगा, ठीक है, फ्लक्स चेंज देखने को मिल रहा होगा भाई, ये कितने आरपीएम से देखने को मिल रहा होगा, 240 आरपीएम से, यानी 240 आरपीएम से इसमें क्या हो रहा है, एक तरीके से फ्लक्स चेंज हो रहा है। तो आप कहेंगे ना कि यही जो रिलेटिव स्पीड का डिफरेंस है रोटर और स्टेटर के रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड में, जो कि ये आ रहा है, इसी के चलते आप क्या क्या हो रहा होगा, इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा होगा, रोटर के कंडक्टर के अंदर ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा होगा, उसके चलते आपका एक करंट फ्लो हो रहा होगा, और ये क्योंकि करंट जो है एसी नेचर का है तो सीधी सी बात है इसी रिलेटिव डिफरेंस के चलते क्या हो रहा होगा, यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा होगा उसका कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगा, ठीक है, और उस फ्रीक्वेंसी को हम लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, रोटर फ्रीक्वेंसी, समझ रहे बात को। तो भाई अब ये एफ आर यानी जो रोटर फ्रीक्वेंसी है कितना होगा, इसको हम लोग अब कैसे निकालें, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया कि इसी रिलेटिव स्पीड के कारण इसके अंदर फ्लक्स चेंज हो रहा है, उसके कारण हम लोग का ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा है, उसके कारण हम लोग का एसी करंट फ्लो हो रहा है, अब एसी करंट आ रहा है, सीधी सी बात है, इसका कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी होगा जिसे हम लोग रोटर फ्रीक्वेंसी बोल रहे हैं, राइट। तो देखिए कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे। अगेन मेरे को यहाँ पे फोटो बनाना होगा, ये एन है, ये आपका एस, राइट। देखिए यहाँ पे ये स्पीड भाई हम लोग के लिए इम्पोर्टेंट है। अभी इस स्पीड से आपका क्या हो रहा है, रोटर के कंडक्टर के अंदर फ्लक्स चेंज देखने को मिल रहा है हम लोग। तो हम लोग इसको लिखेंगे ऐसे, ये आरपीएम में है, मतलब एक मिनट में ये 240 बार घूम रहा है, ठीक है। तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं कि 240 रिवॉल्यूशन जो है आपका एक मिनट में, मतलब भाई रिलेटिव स्पीड जो देख रहे हैं ना उसके हिसाब से मैं लिख रहा हूँ कि 240 बार जो है आपका तेज घूम रहा है रोटर के मुकाबले, ठीक है। तो इसमें अगर फ्लिप करके लिखूं, एक मिनट में आपका जो फ्लक्स चेंज देखने को मिल रहा है रोटर के कंडक्टर में वो है आपका 240 रिवॉल्यूशन का, ठीक है। आरपीएम का मतलब यही हुआ ना कि एक मिनट में आपका इतना 240 रिवॉल्यूशन घूम रहा है, ठीक है। तो मिनट को भाई मैं ऐसे लिख सकता हूँ 60 सेकेंड, क्योंकि एक मिनट लिखूं या फिर 60 सेकेंड लिखूं क्योंकि बराबर है बात, ठीक है। तो उसमें मैं लिख सकता हूँ 60 सेकेंड में ये 240 रिवॉल्यूशन घूम रहा होगा। तो अगर मैं एक सेकेंड निकालने की कोशिश करूं तो कितना हो जाएगा, 240 रिवॉल्यूशन डिवाइडेड बाय 60, राइट। इसको जब हम लोग कट करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 4 रिवॉल्यूशन। अब क्वेश्चन आता है यहाँ पे कि आपने इसको मिनट से सेकंड में क्यों चेंज किया, क्योंकि देखिए भाई ये आपका आरपीएम है, रिवॉल्यूशन पर मिनट, लेकिन हम लोग यहाँ पे फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना चाहते थे। फ्रीक्वेंसी क्या होता है आपका, number of cycle complete in second, one second, मतलब एक सेकंड में कितना आप साइकिल बना रहे हैं, ठीक है। यानी इस रिवॉल्यूशन को, यानी इस आरपीएम को मैंने क्या किया है, आरपीएस में कन्वर्ट किया, रिवॉल्यूशन पर सेकंड, ठीक है। तो पर सेकंड में कन्वर्ट कर मिनट को मैंने क्या कर दिया है, सेकंड में यहाँ पे चेंज कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि एक सेकंड में आपका, मतलब बात बराबर है भाई, ये मिनट में मैंने दिया एक मिनट में आपका 240 बार घूमेगा, तो मैंने निकाल यहाँ पे कि एक सेकंड में ही कितने बार घूमेगा, तो एक सेकंड में ये सिर्फ और सिर्फ 4 बार घूमेगा। मतलब सीधी सी बात है, एनआर और एनएस के बीच में एक सेकंड में हम लोग देखें कि एक सेकंड में स्पीड का कितना अंतर है, तो 4 रिवॉल्यूशन का, ठीक है। यानी अगर आपका एनआर एक चक्कर लगा रहा है एक सेकंड में, तो जो आपका ये एनएस होगा वो कितना, 4 चक्कर लगा ले रहा है, समझ रहे बात को, ठीक है। तभी तो ये आपका आ गया 4 रिवॉल्यूशन का। तो अब देखिए, समझिए अब मैं क्या बोल रहा हूँ भाई कि स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने ये माना है कि हम लोग यहाँ पे दो पोल लेकर के चल रहे हैं मशीन में, ठीक है। दो पोल लेकर चला तभी तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर रखा है, 3000 आरपीएम मान रखा है एनएस को, ठीक है। और अभी जो मैंने यहाँ पे 2760 आरपीएम एनआर का वैल्यू क्यों लिया, ठीक है, तो इसके पीछे रीज़न ये है, 3000 में से 2760 अगर मैं माइनस करता हूँ तो जो रिलेटिव स्पीड आ रहा है 240 का आ रहा है, तो 240 जो होता है ना भाई, ये 60 से ईजिली कैल मतलब डिविजिबल हो जाता है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे 2760 लिया, ठीक है। आप चाहें, अ, इसको बढ़ा करके जैसे मान लेते हैं आप 2880 भी ले लेंगे ना तो ईजी हो जाए, क्योंकि 3000 में से 2880 माइनस कीजिएगा तो कितना आएगा आपका डिफरेंस, कितना आ जाएगा 120 का, ठीक है। तो 120 जो होगा यहाँ पे 60 से ईजी वे में डिविजिबल होता है, ठीक है। इसलिए मैंने ये ऐप मतलब एक पर्टिकुलर वैल्यू को यहाँ पे चूज़ किया है ताकि ये कट सके। तो अभी देखिए 4 रिवॉल्यूशन आ गया ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, इसका क्या मतलब होता है अभी समझ में आएगा।
देखिए अब मैं यहाँ पे कुछ सिंपल वे में रख रहा हूँ, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ठीक है, ये स्टेटर मैंने इस तरीके से दिखा दिया भाई, ठीक है। अब क्योंकि भाई यहाँ पे अगर मैं रोटर दिखाऊं तो एक सेकंड के अंतराल में हम लोग को देखना है, ठीक है। मतलब इसको आप समझिए ना, क्योंकि यहाँ पे हम लोग रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हम लोगों ने लिया हुआ है ना, तो समझिए कि एक सेकंड में ये जो आपका नॉर्थ पोल साउथ पोल है ये कितने बार घूम जाएगा, चार बार घूम जाएगा, ठीक है, एक सेकंड में चार बार। और क्योंकि हम लोगों ने दो पोल ही लिया हुआ है, एक तरीके से दो पोल ही कंसिडर किया हुआ है, तो सीधी सी बात है भाई, अगर आपका यहाँ पे चार रिवॉल्यूशन ये लगाएगा एक सेकंड में तो वही क्या हो जाएगा आपका, फोर हर्ट्स आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिकल फ्रिक्वेंसी भी हो जाएगा। देखिए कहने का क्या मतलब है, रोटर में भी मैं नॉर्थ पोल साउथ पोल बना देता हूँ, ठीक है, ये मेरा रोटर है, राइट। तो रोटर को स्टेटर के रिस्पेक्ट में देखना है कितने आरपीएम, मतलब एक सेकंड में कितना एक्स्ट्रा घूम जा रहा है, चार रिवॉल्यूशन घूम रहा है ना भाई, समझ रहे बात को, एक सेकंड में चार रिवॉल्यूशन मतलब चार, चार बार जो है आपका ये। अब यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप रोटर को तेज मान लीजिए या फिर स्टेटर को मान लीजिए, बस मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। या तो आप इस, इसको घुमा दीजिए या तो फिर कहिए कि रोटर आपका एक तरीके से चार रिवॉल्यूशन एक सेकंड में घूम जा रहा है, ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड करता है भाई, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अगर ये चार एक सेकंड में जब चार बार घूमेगा, चार बार घूमने का मतलब क्या है, क्योंकि ये दो पोल लिया हुआ है तो एक बार जब घूमेगा तो कितना होगा आपका, ये इस तरीके से बनाएगा, क्योंकि भाई एक बार जब ये घुमाइएगा इसको पूरा एक चक्कर घुमाइएगा भाई मेरे नॉर्थ साउथ, यहाँ पे इस तरीके का कंडक्टर रखा हुआ, इसको अगर मैं एक चक्कर घुमाऊंगा तो एक चक्कर घुमाने पे क्या है आपका कितना साइकिल बनेगा, ये साइकिल बनेगा, ठीक है। उसके बाद लेकिन यहाँ पे है कि एक सेकंड में चार बार घूम जा रहा है ना, एक सेकंड में चार बार घूम रहा है, ठीक है, तो इसको चार बार घुमाना पड़ेगा, ठीक है। तो एक बार घुमा इतना बनाया, दो बार घूमेगा इतना बनाएगा, तीन बार घूमेगा इतना बनाएगा, चौथा बार घूमेगा तो इतना बनाएगा, समझ रहे बात को भाई मेरे। ये इतना जो साइकिल बन रहा है ये एक सेकंड में बन जा रहा है, समझ रहे बात को, ठीक है। एक सेकंड में चार बार घूम जा रहा है, तो ये इतना सारा जो है क्या बनेगा, इलेक्ट्रिकल वोल्टेज बनेगा, ठीक है। अब जोड़ लीजिए आप, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है 360 इलेक्ट्रिकल डिग्री, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है 360 इलेक्ट्रिकल डिग्री, यहाँ से लेके यहाँ तक 360, यहाँ से लेके यहाँ तक 360, ठीक है। यानी एक सेकंड में 360, 360, 300, यानी चार से गुना करना पड़ेगा इसको, ठीक है। कितना बन जाएगा आपका 360 गुना चार, 1440 इलेक्ट्रिकल डिग्री, ठीक है। और 1440 मैकेनिकल डिग्री भी बनेगा, क्योंकि भाई मेरे ये चार बार घुमा रहा है ना एक सेकंड में, आप समझिए ये डायरेक्ट तो बता दे रहा है कि एक साइकिल, दो साइकिल, तीन साइकिल, चार साइकिल, यानी चार हर्ट्स बन जाएगा आपका, ठीक है, क्योंकि दो पोल हम लोगों ने लेकर के चला हुआ है, समझ रहे। एक सेकंड में आपका ये north pole south pole stator का चार बार घूम जा रहा है ना, ठीक है।
तो वैसे भी दो पोल में क्या होता है आपका, थीटा मैकेनिकल और थीटा इलेक्ट्रिकल आपस में बराबर होता है। फॉर्मूले के हिसाब से प्रूव भी कर लीजिएगा, थीटा इलेक्ट्रिकल बराबर है पी बाई टू इंटू आपका थीटा मैकेनिकल। तो आप सीधे सीधे देखिए, थीटा इलेक्ट्रिकल मैंने ऐसे मैनुअली निकाल लिया चौदह सौ चालीस, पी के जगह दो, नीचे में दो इंटू यहाँ पे तीन सौ साठ होता ही है। तो उसको जब आप कट कीजिएगा, देखिए यहाँ पे एक चीज़ समझिए, जो थीटा मैकेनिकल भाई एक सेकंड में कितने बार घूम रहा है आपका, ये ये घूम कितने बार रहा है आपका, रोटर को घुमाए फिर चार बार, तो यहाँ पे 360 गुना चार करना पड़ेगा क्योंकि चार बार घूम रहा है, ठीक है। तो ये कट जाएगा, तो इसको किया तो ऑटोमेटिक क्या होगा, चौदह सौ चालीस इधर भी आपका चौदह सौ चालीस बराबर हो जाएगा, राइट। तो I hope कि ये दो पोल के लिए समझ में आएगा। अब हम लोग चार पोल के लिए थोड़ा सा पढ़ते हैं, अभी नहीं समझ में आएगा तो आगे आपका क्लियर हो जाएगा भाई, ठीक है। अब हम लोग मान के चल रहे हैं कि मेरे पास एक Induction Machine है, इसमें हम लोग चार पोल लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। तो चार पोल के हिसाब से एन एस सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं, 120 गुना एफ के जगह हम लोग 50 हर्ट्स लेके चलेंगे इंडिया के हिसाब से, और पी हम लोग को यहाँ पे देखना है चार, ठीक है। तो जब कैलकुलेट कीजिएगा कितना हो जाएगा आपका ये पंद्रह सौ आर पी एम, ठीक है। अब ये पंद्रह सौ आर पी एम है एन एस, यानी आपका जो स्टेटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है ये घूम रहा है पंद्रह सौ आर पी एम पे, ठीक है। अब मान लेते हैं मेरा जो रोटर है भाई, रोटर का स्पीड है मैं इस तरीके से एडजस्ट करूंगा ताकि जो आपका डिफरेंस हो, जैसे मैं फोटो भी बना देता हूँ यहाँ पे, इसमें जो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है ये घूम रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितने आरपीएम पे, तो पंद्रह सौ आरपीएम पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका रोटर रखा हुआ है बीच में, अब हम लोग रोटर को भी एक तरीके से घुमा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो रोटर घूम रहा है ये मान लेते हैं भाई मैं कितना ले लूँ, एन आर मान लेते हैं चौदह सौ, फिर ये तेरह सौ अस्सी आर पी एम पे घूम रहा है भाई, ठीक है। तेरह सौ अस्सी आर पी एम पे घूम रहा है ये, और ये पंद्रह सौ आर पी एम पे घूम रहा है। तो इनके बीच में एन आर लिख देता हूँ, ये तेरह सौ अस्सी आर पी एम पे घूम रहा है। तो इनके बीच में जो रिलेटिव स्पीड का डिफरेंस होगा, ठीक है, रिलेटिव स्पीड आएगा कितना हो जाएगा तो बताइए, पंद्रह सौ में से तेरह सौ अस्सी घटा देंगे तो ये आ जाएगा सीधे सीधे कितना, 120 आरपीएम का, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि 120 आरपीएम ही क्या है एक तरीके से आगे पीछे है रोटर और स्टेटर के रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। 120 आरपीएम का ये स्पीड डिफरेंस है, राइट। यानी इसी स्पीड के कारण क्या है, रोटर के कंडक्टर को लग रहा है कि इसके अंदर क्या हो रहा है, एक तरीके से फ्लक्स चेंज हो रहा है, जिसके कारण ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा है, इसके चलते करंट फ्लो हो रहा है, उसके चलते इसके अंदर आपका एसी करंट है तो कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी आ रहा होगा, राइट। तो अभी इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, ये रिवॉल्यूशन पर मिनट में, इसका मतलब क्या कि वन मिनट में आपका जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है कितना आगे निकल जा रहा है, 120 आरपीएम निकल जा रहा है, ठीक है। तो इसको मैं सेकंड में ले आता हूँ, 60 सेकंड लिख देता हूँ, एक ही मिनट वही बात है।
इसको रिवॉल्यूशन कर देते हैं, ठीक है, कि इस तरीके से ब्रेक करके लिखा है, इसका मतलब एक मिनट में 120 रिवॉल्यूशन, ठीक है, तो रिवॉल्यूशन, ठीक है। तो एक सेकंड में हम लोग देखें, एक सेकंड में कितना आगे निकल, एक सेकंड में कितना आगे है ये, तो 120 डिवाइडेड बाय 60। अब समझ में आ रहा होगा कि 120 मैंने ये 1380 क्यों लिया, ताकि 120 60 से ईजिली डिवाइड हो, मतलब ये हो गया एक तरीके से दो रिवॉल्यूशन। यानी इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पे भाई कि एक सेकंड में अगर हम लोग देखें, एक मिनट में देख रहे हैं तो मतलब 120 आरपीएम आगे है, ठीक है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन वही एक सेकंड में ला करके देख रहे हैं, मतलब और छोटे से टाइम में देख रहे हैं, एक सेकंड वाले टाइम में देख रहे हैं, क्योंकि हम लोग फ्रीक्वेंसी निकालना है इसलिए सेकंड में ला रहे हैं इसको, ठीक है। तो दो रिवोल्यूशन आगे, ठीक है, इसका मतलब रोटर अगर एक रिवोल्यूशन लगा रहा है एक सेकंड में, तो ये जो स्टेटर का रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है उसी एक सेकंड में ये दो बार घूम जा रहा है, ठीक है, ये कहने का मतलब हुआ इसका। अब क्योंकि यहाँ पे भाई हम लोगों ने चार पोल कंसिडर किया हुआ है, देखिए नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ, ठीक है, ये चार पोल मैंने इस तरीके से दिखा दिए स्टेटर में, और ये मान लेते हैं घूम रहा है ऐसे, ठीक है, इमेजिन कीजिए, या फिर कहीं रोटर को ही मैं घुमा देता हूँ ईजी रखने के लिए। तो सीधी सी बात है भाई, रोटर में भी कितने पोल बन रहे होंगे, चार पोल बन रहे होंगे, मान लेते हैं आपका नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ, इस तरीके से मैंने रोटर में दिखा दिया। अब खुद सोचिए, खुद सोचिए भाई, ये जो आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है स्टेटर का, ये एक सेकंड में कितने बार घूम रहा है बताइए, एक सेकंड में दो बार घूम रहा है, ठीक है। यानी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थीटा मैकेनिकल कितना है, टू रिवॉल्यूशन, कितने टाइम में, एक सेकंड में। लेकिन ये तो मैकेनिकल है ना, हम लोग देखना चाहते हैं कि इलेक्ट्रिकल कितना बनेगा, समझ रहे हैं। तो इसको आप पहले एक बार घुमाइए, ठीक है, इसको दो बार घुमाना है, मतलब रोटर को घुमाइए फिर स्टेटर को घुमाइए, भाई बात बराबर है, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अगर आप इसको मान लेते हैं, इसको ईजी रखने के लिए मान लेते हैं मेरे पास एक कंडक्टर है, सिर्फ और सिर्फ एक कंडक्टर, इस कंडक्टर में कितने बार घुमाऊंगा, दो बार घुमाऊंगा, ठीक है। और हम लोग कितना इलेक्ट्रिकल वोल्टेज देखना चाहते हैं, कितना बन रहा है, कितना एंगल का बनेगा, ठीक है। तो जब इसको एक बार घुमाइएगा तो आपको पता है ये चार पोल है, तो एक बार घुमाने में कितना बनता है, चार पोल मशीन में 720, लेकिन ये एक सेकंड में घूमेगा कितने बार, ये दो बार घूमेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, 720 और फिर दूसरे रिवॉल्यूशन में फिर से ये 720 प्लस करेंगे यहाँ पे, तो टोटल कितना बनेगा आपका, ये हो जाएगा आपका 1440, ठीक है। यानी जब इसको भाई दो बार घुमाइएगा ना, फर्स्ट बार जब घुमाइएगा तो एक ये हो गया 360, फिर ये दो, ये हो गया 720, और फिर जब सेकंड बार घुमाइएगा तो फिर से एक और ये फिर से दो, यानी इतना बनेगा ये, ठीक है। यानी टोटल कितना बन रहा है ये 1440, ठीक है। 1440 को अगर मैं ग्राफिकली ऐसे दिखाऊं तो कितना आ जाएगा आपका ये इलेक्ट्रिकल फ्रिक्वेंसी कितना बना है यहाँ पे, मतलब एक सेकंड में कितना बना रहा है भाई साइकिल, एक साइकिल, फिर ये दो साइकिल, फिर ये तीन साइकिल और फिर ये चार, यानी टोटल चार साइकिल बना। यानी अगेन यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी कितना बनेगा रोटर के अंदर, फोर हर्ट्स बनेगा। और इत्तेफाक की बात, जब हमने दो पोल लिया था तो वहाँ पे भी क्या एक तरीके से चार हर्ट्स ही आ रहा था, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ करके अब हम लोग छः पोल पे बात करते हैं थोड़ा सा, इसके बाद फिर हम लोग का क्लियर हो जाएगा ये पूरा पूरा। तो अभी हम लोग फिर से एन एस ले लेते हैं 120 गुना एफ के जगह 50 डिवाइडेड बाई छः, ठीक है, छः दूनी बारह यानी हज़ार आर पी एम हो गया, ठीक है, राइट। अब मैं यहाँ पे एन आर को इस तरीके से सेलेक्ट करूँगा ताकि आपका माइनस करने पे, जैसे मैं यहाँ पे 880 ले देता हूँ भाई, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अगर हम लोग इनके बीच में रिलेटिव स्पीड देखें, वही आप इमेजिन कीजिए कि आपका जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है स्टेटर का, ये एक हज़ार आर पी एम पे आगे घूम रहा है और यहाँ पे आपका जो रोटर है, ये रोटर अभी कितने पे घूम रहा है, आठ सौ अस्सी आर पी एम पे घूम रहा है, ठीक है। तो इनके बीच में रिलेटिव स्पीड का डिफरेंस कितना हो जाएगा बताइए, रिलेटिव स्पीड आ जाएगा आपका हज़ार में से 880 जाएगा तो कितना बचेगा, 120 आरपीएम। तो इसको अगर हम लोग ब्रेक करके लिखें कि एक मिनट में आपका जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है कितना आगे भाग जा रहा है, 120 रिवॉल्यूशन लगा ले रहा है, ठीक है। तो सीधी सी बात है 60 सेकेंड में, यानी बात वही हुआ 120 डिवाइडेड बाय, मतलब वही है एक सिक्सटी सेकंड में 120 रिवॉल्यूशन, तो एक सेकंड में अगर हम लोग देखें तो एक सेकंड में कितना हो जाएगा, 120 डिवाइडेड साठ यानी कितना आ जाएगा आपका दो रिवॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। समझिए बात को, दो रिवॉल्यूशन मतलब क्या, एक सेकंड में अगर रोटर एक चक्कर लगा रहा है तो उसी सेम एक सेकंड में आपका जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है दो चक्कर लगा ले रहा है, ठीक है। अब हम लोग इसको थोड़ा सा दिखाते हैं छः पोल के हिसाब से। तो छः पोल कहने का मतलब क्या, साठ साठ डिग्री पे, क्योंकि पूरा एक सर्कल सिलेंडर कितना होता है 360, तो उसमें छः पोल बनाना है, इसका मतलब क्या साठ साठ डिग्री पे दिखाना हो, तो उतना तो एक्यूरेट मैं दिखा नहीं पाऊंगा, लेकिन फिर भी नॉर्थ यहाँ पे मान लेते हैं साउथ, फिर यहाँ पे मान लेते हैं नॉर्थ, फिर यहाँ पे साउथ, एक दो तीन चार, फिर यहाँ पे मान लेते हैं नॉर्थ और फिर यहाँ पे मान लेते हैं साउथ, ठीक है। ये इस तरीके से मैंने छः पोल दिखा दिया, ठीक है। अभी मान लेते हैं स्टेटर है भाई, ठीक है, स्टेटर का मैंने इस तरीके से दिखा दिया, राइट। अब इसके बीच में हम लोग एक कंडक्टर दिखा देते हैं, ठीक है। कंडक्टर दिखाइए फिर रोटर दिखाइए, बात बराबर है, ठीक है। देखिए ये कंडक्टर जो है एक सेकंड में कितने बार घूमेगा, दो रिवोल्यूशन घूमेगा, ठीक है। दो रिवोल्यूशन घूमने का मतलब क्या है भाई बताइए, इलेक्ट्रिकल डिग्री में हम लोग को बताना है, ठीक है। नॉर्थ से साउथ जाएगा तो एक कंप्लीट साइकिल बनेगा इसका, ठीक है। फिर साउथ से नॉर्थ जाएगा तो फिर एक कंप्लीट साइकिल बनेगा, सॉरी भाई यहाँ पे कंप्लीट नहीं, बीच में आएगा ना, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक अस्सी, मतलब यहाँ पे कैलकुलेट करना भाई। देखिए सीधे सीधे मैं निकाल दूँ फॉर्मूला के हिसाब से, ठीक है। आप इतना समझ रहे होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ। इसको जब एक चक्कर घुमाइएगा ना, एक साइकिल पहले घुमाइए इसको, ठीक है। एक साइकिल जब घुमाइए तो कितना आपका बनेगा बताइए। यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला ही लगा लेते हैं, theta electrical equal to P कितना है यहाँ पे छः डिवाइडेड बाय दो गुना, एक बार घुमा रहे हैं ना 360, क्योंकि थीटा मैकेनिकल क्या हुआ 360, ठीक है। और क्योंकि इसको दो बार घुमाना तो सीधे सीधे मैं यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि भाई दो बार घुमाना ना, थीटा मैकेनिकल क्या हुआ तीन सौ साठ गुना दो, दो बार घुमाया जा रहा है इसको, ठीक है। तो दो से दो कट जाएगा, कितना आ जाएगा आपका ये सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स, हाथ में रहा यहाँ पे थ्री, थ्री सिक्स या eighteen, nineteen, twenty, twenty one, ठीक है, इतना आ जाएगा आपका, यानी इतना रिवॉल्यूशन। यानी अब इसको बना लीजिए, या फिर ऐसे ही समझिए ना, नौ से साउथ जाएगा तो हाफ यानी वन एटी बनता है इतना, ठीक है, ओके। यहाँ से आ गया वन एटी, फिर यहाँ से यहाँ आ गया वन एटी, ठीक है।
या फिर एक रिवॉल्यूशन, सबसे पहले एक रिवॉल्यूशन देखते हैं, एक रिवॉल्यूशन में कितना बनाएगा ये, मतलब हम लोग का कैलकुलेशन सब चीज़ सही है, ठीक है। एक रिवॉल्यूशन मतलब क्या, पोल कितना छः डिवाइड बाई दो, अब एक बार सिर्फ घुमाते हैं पहले इसको, ठीक है। तो एक बार यानी तीन सौ साठ मैकेनिकल, तो ये कट जाएगा तीन, तो कितना आ जाएगा थ्री सिक्स एटीन वन थ्री से नाइन टेन, यानी दस सौ अस्सी, ठीक है। यानी एक बार जब घुमाइएगा तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल कितना बनेगा, दस सौ अस्सी, लेकिन इसको घुमाना कितना है एक सेकंड में, कितने बार घूम जा रहा है, दो बार, यानी इसको फिर से दस सौ अस्सी से मल्टीप्लाई कर दिया, आपका ऑटोमेटिक कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, ठीक है। तो उसको अगर हम यहाँ पे ऐसे देखें कितना हर्ट्स बनेगा, ये टोटल इलेक्ट्रिकल डिग्री कितना बना आपका, ये दस सौ अस्सी एक बार में, एक बार घुमाने के चलते फिर दस सौ अस्सी, क्योंकि दो बार घूमना है एक सेकंड में, ठीक है। तो ये हो गया तीन सौ साठ, फिर ये हो गया तीन सौ साठ यानी सात सौ बीस, फिर ये हो गया तीन सौ साठ, ठीक है। यानी यहाँ तक हो गया क्या दस सौ अस्सी, ठीक है। और फिर से कितना बना यहाँ पे, एक साइकिल, फिर यहाँ से यहाँ दो साइकिल, फिर यहाँ से यहाँ ये तीन साइकिल, और फिर से यहाँ पे आ गया तीन साइकिल आगे का बने क्योंकि दो बार, यानी ये तीन साइकिल और ये तीन साइकिल, कितना हुआ टोटल साइकिल कितना बना एक सेकंड में, छः साइकिल। छः साइकिल कहना मतलब क्या, छः हर्ट्स, ठीक है। रोटर के अंदर कितना फ्रीक्वेंसी आएगा, सिक्स हर्ट्स का आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से भाई आप आठ पोल के लिए भी निकाल सकते हैं, दस पोल के लिए, मतलब मैनुअल वे एक तरीके से मैंने आपको समझाया कि एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। अब हम लोग इसी को फॉर्मूले के हिसाब से डिराइव कर सकते हैं क्योंकि हम लोग को फॉर्मूला पता है, ठीक है। अभी हम लोग चेक कर रहे हैं बस, रोटर फ्रीक्वेंसी क्या होता है, स्लिप इनटू आपका सप्लाई फ्रीक्वेंसी। तो केस वन में हम लोगों ने क्या लिया था, केस वन में हम लोग का था एन एस तीन हज़ार R P M, N R था मेरा यहाँ पे, मतलब ओवरऑल जो इनके बीच में डिफरेंस था कितना, सत्ताईस सौ साठ माना था ना हम लोग, तो ओवरऑल जो रिलेटिव स्पीड था कितना था आपका दो सौ चालीस आर पी एम था। तो इस पर हम लोग पहले कैलकुलेट करते हैं कि आता है, क्योंकि हम लोगों ने मैनुअली देखा था यहाँ पे फोर हर्ट्स आया था हम लोग का, ठीक है। तो समझिए इसको अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले स्लिप, स्लिप का फॉर्मूला क्या होता है, slip equal to N S minus N R divided by आपका एन एस होता है इंटू आपका जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी होता है फिफ्टी हर्ट्स। इस पर वैल्यू पुट कीजिए, एन एस कितना है मेरा तीन हज़ार में से सत्ताईस, यानी ऊपर में कितना आएगा दो सौ चालीस divided by N S, N S कितना है आपका यहाँ पे तीन हज़ार गुना पचास, ठीक है, फाइव सिक्स जा थर्टी और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से भी आपका चार हर्ट्स आ रहा है। मैनुअल वे में भी आपने कैलकुलेट किया, वो भी आपका एक तरीके से चार हर्ट्स आ ही रहा था। उसी तरीके से केस टू में अगर हम लोग देखें तो केस टू में हम लोगों ने क्या लिया था, एन एस इक्वल टू मेरा पंद्रह सौ आर पी एम था और एन आर इक्वल टू मैंने यहाँ पे लिया था तेरह सौ अस्सी, ठीक है। ओवरऑल जो रिलेटिव अब हम लोग डिफरेंस देख रहे थे कितना आ रहा था, एक सौ बीस आर पी एम का। तो देखिए फॉर्मूला लगाते हैं, N S minus N R, यानी पंद्रह में से तेरह सौ अस्सी गया तो ऊपर में कितना बचा एक सौ बीस, नीचे में एन एस, एन एस कितना है यहाँ पे पंद्रह सौ गुना सप्लाई फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है, five three fifteen, three four जो ट्वेल्व। अगेन यहाँ पे कितना आ रहा था, फोर हर्ट्स आ रहा था, और मैनुअल में भी हम लोगों ने फोर हर्ट्स प्रूव करी। थर्ड केस में, थर्ड केस में हम लोगों ने क्या लिया है, एन एस है मेरा यहाँ पे एक हज़ार आर पी एम और एन आर जो है मेरा ये कितना है आठ सौ अस्सी आर पी एम। ओवरऑल जो डिफरेंस आ रहा था, ठीक है, इस फॉर्मूले के हिसाब से देखिए ना, ऊपर में डिफरेंस था N S minus N R, तो कितना है आपका एक सौ बीस, क्योंकि हज़ार में से दस आठ सौ अस्सी घटाइए एक सौ बीस, डिवाइडेड में नीचे में फिर से एन एस यानी हज़ार, और यहाँ पे सप्लाई फ्रीक्वेंसी पचास, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पाँच दूनी दस, यहाँ से कीजिएगा तो कितना छः, सिक्स हर्ट्स आ जाएगा, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गया भाई आपको कि एक्चुअल में होता क्या है मशीन के अंदर, ठीक है। इलेक्ट्रिकल डिग्री मैकेनिकल डिग्री वाला पूरा पूरा कॉन्सेप्ट चल रहा है यहाँ पे, ओके। अब इतना समझने के बाद हम लोग अब मैथमेटिकली इसको प्रूव करेंगे फॉर्मूले को।